इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Minnow Boost Topical Hair Solution Vesodilators के नाम से जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंध रखता है. इसका उप्योग पुरुष पैटन गंजापन वाले पुरुषों में बालों के विकास को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है. Minnow Boost Topical Hair Solution केवल खोपड़ी क्षेत्र पर सीधे मातरा में और लेबल पर या आपके डॉक्टर द्वारा निर्दिष्ट तरीके से लागू किया जाना चाहिए. इसे इस्तिमाल करने से पहले अपने स्कैल्प को साफ और सुखा ले. बालों के किसी भी विकास को नोटिस करने में लगभग 2-4 महीने लग सकते हैं. पहली वृद्धी नर्म, रंगहीन और मुश्किल से दिखाई देने वाली हो सकती है. अनुशन सिट से अधिक उप्योग करने से बालों के विकास में तेजी नहीं आएगी और साइड एफेक्ट की संभावना बढ़ सकती है. बालों के विकास को बनाए रखने के लिए इस दवा का लगातार उप्योग करना चाहिए. अपने चिकित सक को बताएं कि क्या चार से छे महीने तक इसका उप्योग करने के बाद भी आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या खराब हो जाता है. मिनो बूस्ट टॉपिकल हैर सॉल्यूशन आम तोर पर सुरक्षित है और ज्यादा तर लोगों के लिए उप्योग्त है लेकिन इसके संभावे दुश प्रभाव हो सकते हैं. इस दवा का सबसे आम दुश प्रभाव खोपड़ी के उपचारित क्षेत्र की खुजली और त्वचा में जलन है. अन्य क्षेत्रों में आकस्मिक आवेदन के मामले में यह वानशित बालों के विकास में परिनत हो सकता है. अगर यह आपकी आँखों, मुह या तूटी त् पर मिनो बूस्ट टॉपिकल हेर सॉल्यूशन का उप्योग नहीं करना चाहिए. यह उचित नहीं भी हो सकता है यदि आपके बालों का जढ़ना दवाओं, यानि की जैसे कीमो थेरपी या किसी पोशन संबंधी कमी के कारण होता है. यदि आपको उच्च रक्ट चाप है य तो अपने डॉक्टर से बात करें. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिक को क्लिक करें. धन्यवाद.